हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल JJba ACADEMY में। आज हम लोग बात करने वाले हैं कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में। सबसे पहला है रिज़ल्ट, दूसरा है एडमिशन और तीसरा है प्रिपरेशन। ये जो है 2023 की बात होगी, इसमें इसमें आपकी 2023 और 24 दोनों की बात होगी और इसमें सिर्फ 2024 की बात होगी। हमारे सामने सारी चीज़ें हमने पेश कर दी है आपके सामने। पहला टॉपिक हम लोग ले लेते हैं, रिज़ल्ट। आप सबको पता हुआ कि आज का जो दिन है, इस टाइम लगभग सुबह या मॉर्निंग के समय में 30 से 40 से 50 कोर्सेज के रिज़ल्ट जो हुए आउट हो गए थे, रिज़ल्ट आ गए थे। आप सीधा सीधी ये है कि आप जामिया के ऑफिशियल साइट jamia AC dot in पे जा सकते हैं या jamia C O E dot in पे जा सकते हैं। इस तरह से आप चैनल विजिट, साइट विजिट कर सकते हैं। सॉरी, बशर्ते जिन बच्चों का रिज़ल्ट में नाम नहीं आया, सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि जिन बच्चों का रिज़ल्ट में नाम नहीं आया वो इस बार बैठ के घर में, ठीक है, आराम से घर में बैठ जाइए आप लोग और सोचिए कि क्या था कमी इस बार और उस कमी को ख़त्म करिए। सिर्फ क्या हमें करना है, जो कमी है उसको ख़त्म करना है, ठीक है। उसके बाद आपके लिए JJBA ACADEMY ला रहा है फ्री कोचिंग सेवा। उसके बाद हम लोग बात करेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि हमने जो गलती की है 2023 में, उसको हम 2024 में ख़त्म करेंगे। ये मेन, मेन टॉपिक है। उसके बाद जिस चीज़ पे हमने काम नहीं किया है उस पे काम करेंगे, जैसे कि मॉक टेस्ट लगाना। दूसरा हो गया प्रीवियस क्वेश्चन, कम से कम 10 सालों का, या इसको कर लेते हैं 5, ठीक है, सालों का। उसके बाद हम लोग बात करते हैं सिलेबस का गहन अध्ययन होना चाहिए, मतलब कि गहराई से।
पंखा चालू कर रहे हैं।
तो जानकारी होनी चाहिए सिलेबस की, गहन जानकारी। कहने का मतलब ये है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि हमें एग्ज़ाम की तैयारी तो करनी है, ठीक है, लेकिन जिस जंग में जा रहे हैं, ठीक है, उस जंग के एरिया, जो एरिया है, शत्रु बल, शत्रु बल और रणनीति, रणनीति, और तीसरी सेना का अध्ययन कैसा है, सेना कैसी है आपकी, सबसे बड़ी चीज़ सेना कैसी है आपकी। तो जब एक युद्ध लड़ने जा रहे हैं, किसी जंग में जा रहे हैं आप, तो सबसे पहला चीज़ होना चाहिए रणनीति क्या है, शत्रु बल कैसा है आपका, और किस एरिए पे जंग लड़नी जानी है, और सेना कितनी है। एक बार की बात मैं आपको बताता हूँ। एक बार बाबर जो है से, जो बाबर था उसका एक युद्ध होने वाला था मेरे साथ महाराज। तो, तो कहने का मतलब ये है कि बाबर ने एक जंग लड़ने जा रहा था, एक जंग युद्ध होने वाला था बाबर से और किसी और राजा से। तो बाबर ने क्या किया कि उस एरिया को जंग से पहले जाके देखा उसने, विजिट किया उसको। क्या किया? विजिट किया। उस एरिया में उसने देखा कि नदी कहाँ है या नदी कितनी दूर है इस जगह से, पहाड़ कहाँ कहाँ है, ठीक है, नदी कहाँ है, पहाड़ कहाँ है, और बहुत सारी चीज़ें उसने वहाँ से देखी कि ऊंची जगहों पे क्या हम लोग खड़े रह सकते हैं या किस जगह से जाके हम लोग खड़े हो सकते हैं। तो एक राजा जो है जंग लड़ने से पहले तमाम चीज़ों का गहन अध्ययन करता है। तो मेरे कहने का मतलब है छात्राओं, स्टूडेंट, जितने भी बच्चे हैं जो इस बार अच्छी तरीके से तैयारी किए और अपनी एरिया पे जाके जंग हार गए, कैसे? या तो आपका शत्रु बल मजबूत था, या तो आपके पास सेना कमज़ोर थी, या तो आपकी रणनीति नहीं थी, या तो आपका, आपने एरिया विजिट नहीं किया था और आप जो है मुंह उठा के चले गए कि चलो एक फॉर्म का जो है एप्लीकेशन फॉर्म का नंबर हमने बढ़ा दिया, जहाँ पे पाँच लोग एग्ज़ाम देने जा रहे थे वहाँ पे हमने इसको छः कर दिया, जिससे दूसरे बच्चों का भी मनोबल आपने गिरा दिया। तो आप तो आप गए ही गए, लेकिन दूसरे बच्चों का भी आपने अच्छे खासे भला कर दिया। मतलब डूबेंगे सनम हम तो, और साथ में किसी और को भी लेके डूबेंगे। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें होती हैं। इस अध्याय में हम लोग बहुत सारी चीज़ें समझेंगे। हमने पहली चीज़ समझा कि किस टॉपिक पे हम लोग बात करने वाले हैं। तो पहला था रिजल्ट, एडमिशन और प्रिपरेशन या तैयारी। रिजल्ट था 2023 का और एडमिशन था 2023-24 और प्रिपरेशन जो है 2024 के लिए। उसके बाद दूसरा था हमारा कि रिजल्ट के बारे में थोड़ी सी बेसिक नॉलेज हमने आपको दिया कि कैसे। तो मॉर्निंग में 40 से 50 कोर्सेज का रिजल्ट आया, लेकिन कितने बच्चों का रिजल्ट आया, कट, कट ऑफ क्या रहा, ये सारी चीज़ों पे हम लोग हम बात नहीं करेंगे। कितने बच्चों का हुआ नहीं हुआ, इस सारी चीज़ों पे हम बात करेंगे कि रिजल्ट कितने बच्चों का नहीं हुआ है इस बार, और जिन बच्चों का नहीं हुआ है उनका एक ही सहारा है, JJBA ACADEMY. तो JJBA ACADEMY से तल्लुकात, और आपका सिर्फ एक चीज़ करना है कि आपको फ्री कोचिंग सेवा का लाभ उठाना है। और ये लाभ मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि हम लोग जिस समय जामिया में पढ़ते थे उस समय यह सारी सुविधाएं हमें नहीं मिल पाई, जैसे जानकारी कि रिज़ल्ट कब आने वाला है। हम लोग यूनिवर्सिटी जाया करते थे उस समय और टीचरों से, प्रोफेसरों से पूछा करते थे, सर रिज़ल्ट आ गया है, काउंसलिंग कब स्टार्ट होगा, सर क्या-क्या लाना है, किस डॉक्यूमेंट को लाएं नहीं लाएं। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते थे जिनको पता नहीं, एडमिशन के समय पहुंच नहीं पाए। अब तो बहुत सारी टेक्नोलॉजी के ज़रिए आपको बताया जा रहा है। तो जिन बच्चों का नहीं हुआ उनको ये करना है कि सोचना है घर पे, फिर उसके बाद आपको जज्बा के साथ जुड़ जाना है। जो कमी है उसको हम दूर करेंगे, जो शत्रु बल आपसे ज़्यादा पड़ गया उसको ख़त्म करेंगे। रिज़ल्ट चेक करने के लिए हमने दो ऑफिशियल वेबसाइट आपको बता दी है। तीसरे पेज पे आते हैं। कहने में जो गलती की है हमने 2023 में, ये हमें प्रतिज्ञा लेना है, वो 2024 में नहीं करेंगे। हम लोग इसको ख़त्म करेंगे। कहने का मतलब है दो चीज़ों पे फोकस करेंगे हम लोग, सिर्फ mock test and previous question. और जो इस चैनल पे हम लोगों का ऑनलाइन क्लासेस चलेगी, मैं ये नहीं कहता हूँ कि आपको मैं अलग पढ़ाने वाला हूँ, कुछ ऐसा नहीं है। आप यूट्यूब के ज़रिए ही हमारी वीडियो देख सकते हैं, उसमें आपका एक सहयोग और ही अच्छी तरीके से चाहिए, जिससे जो भी बच्चे ना जान रहे हो, जिनको ये सुविधा नहीं मिल पा रही है, ऐसे जगहों पे हैं वो लोग, तो उनको सिर्फ आपको ये वीडियो शेयर करना है। कोई बड़ी चीज़ नहीं है, दो मिनट का काम है शेयर करना, आप कर सकते हो। फिर उसके बाद सिलेबस का गहन अध्ययन होना चाहिए कि जिस तैयारी या जिस चीज़ की आप तैयारी कर रहे हो, जिस कोर्स की तैयारी कर रहे हो, जिस डिपार्टमेंट में आपको जाना है, चाहे आप कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, उसकी एक गहन सिलेबस अध्ययन होना चाहिए। एक, एक, एक गहराई से सिलेबस को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। यूपीएससी आपने सुना होगा, वो तो बड़ी लेवल की चीज़ है, लेकिन मैं उससे एक आपको एग्जाम्पल दे सकता हूँ कि यूपीएससी में ये बोला जाता है कि आपने अगर सिलेबस सही से पढ़ लिया तो 50% आप एग्ज़ाम का काम कर चुके हो। सिलेबस को 50% पढ़ लेना, आप आधा एग्ज़ाम पास कर चुके हो और आधा एग्ज़ाम आप पढ़ के पास करोगे। तो सिलेबस का अध्ययन जो है गहन होना चाहिए, गहराई से होना चाहिए कि कौन सा टॉपिक दिया गया है और कितना उस टॉपिक में कितने अंदर तक जाना है। कहने का मतलब है कि बाबर की हिस्ट्री तो बहुत सारी है। कहने का मतलब है महाराज अशोक की बहुत सारी जानकारियां हैं, लेकिन हमें नहीं पढ़ना है। अजातशत्रु हो गया, उसकी बहुत सारी ऐसी गाथाएं हैं, तो हमें वो नहीं पढ़ना है। जो इम्पोर्टेंट है, अब अजातशत्रु में गिन के चार चीज़ें ही इम्पोर्टेंट है और कुछ नहीं है, वो अलग टॉपिक हो गया, उसको हम लोग बाद में देखेंगे। फिर उसके बाद एक हम एग्जाम्पल दिया हमने, हाँ एक चीज़ इंपॉर्टेंट मैंने इसमें छोड़ दिया कि जिस भी एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं या जंग दे, जंग पे जा रहे हैं या युद्ध करने जा रहे हैं, एग्ज़ाम एक बड़ा युद्ध है स्टूडेंट के लिए, बहुत बड़ा। पाँच पाँच साल लग जाते हैं किसी बच्चे को एक एग्ज़ाम निकालने में, कोई बच्चा एक साल में ही निकाल लेता है। तो उसमें हमें तीन चीज़ों पे ध्यान देना है कि रणनीति पे, फिर उसके बाद शत्रु बल पे, फिर उसका एरिया क्या है। एरिया का मतलब क्या हो गया, सिलेबस, और सेना का मतलब हो गया आपकी मजबूती क्या है, उस, उस सेना पे, उस एरिया पे आपका सेना की क्या मजबूती है, मतलब कि आपके सिलेबस पे आपकी मजबूती क्या है, इस चीज़ों पे हम लोग बात करेंगे। ठीक है, पांचवें पे चलते हैं। तो इस हमने एक एग्जाम्पल दिया कि बाबर के एक जंग लड़ने जा रहा था, जिसमें उसने जंग से पहले ही उस एरिया को विजिट कर लिया और उस एरिया में उसने तीन चीज़ें देखी कि नदी कहाँ पे है, पहाड़ कहाँ पे है और कौन सी ऊंची जगह है जहाँ से तीर, अ, जो है निशाने लगा के वार कर सकते हैं या जहाँ से तोप वोप का जो है चलाना वो हो सकता है। फिर उसने क्या किया कि कम संख्या वाले सेना से, मतलब कि सिलेबस मटेरियल कम था, लेकिन उसने जंग को जीत लिया और एक बड़े हिस्से पे उसने राज किया। तो कहने का मतलब है कि आप उस लेवल से तैयारी कीजिए, किसी भी सिलेबस को पढ़िए अच्छे तरीके से। अगर आपको ये Video अच्छी लगी हो तो कृपया like and subscribe and share करना ना भूलें। ओके दोस्तों, thank you.